देखिए, हम लोग पिछले वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे हुए थे, ठीक है। अब उसमें हम लोग आगे देखते हैं कि समावेशी विकास, ठीक है, समावेशी विकास क्या होता है। आर्थिक विकास का वह प्रक्रिया जिसमें समाज के सभी वर्गों का जीवन स्तर एक समान ऊंचा होता जाए तथा समाज का कोई भी वर्ग इससे बाकी न रहे, ऐसे विकास को समावेशी विकास कहते हैं। कह रहा है कि समावेशी विकास क्या होता है कि वह प्रक्रिया है जिसमें समाज के सभी वर्ग को एक समान ऊंचा होता जाए, कोई भी वर्ग इसमें बाकी न रहे। यानी कोई भी डेवलपमेंट यानी विकास के कार्य किए जाए तो उसमें सभी वर्ग को एक समान उपलब्धि दी जाए, ठीक है। तो वैसे विकास के कार्य को क्या कहते हैं? समावेशी विकास। इससे हम लोग क्या कहते हैं? समावेशी विकास। इसके बाद हम लोग का अगला टॉपिक जो है वो है सतत विकास। सतत विकास क्या होता है? वैसे विकास के कार्य, सतत विकास वैसे विकास जो लंबे समय तक जारी या टिकाऊ बन रह सके, ठीक है। वैसे विकास जो लंबे समय तक जारी या टिकाऊ बना रह सके उसको हम लोग क्या कहते हैं? सतत विकास। यानी उसमें अपने वर्तमान पीढ़ी का ध्यान में रखकर आने वाली पीढ़ी को भी ध्यान में रखा जाता है। मतलब इसमें विकास के कार्य वैसे आते हैं जो अपनी पीढ़ी का ख्याल रख के आने वाली पीढ़ी को भी ध्यान में रख के ये सभी कार्य किए जाते हैं। जैसे मान लो हम लोग पेड़ पौधे जो लगाते हैं, पेड़ पौधे जो हम लोग लगा रहे हैं, तो वो क्या हो जाता है कि हम लोग को अभी के लिए भी क्या होता है, ऑक्सीजन की अच्छे स्वच्छ मिलने लगती है और आने वाली पीढ़ी के लिए भी वो क्या हो जाता है, फ़ायदेमंद होता है। तो वैसे विकास के कार्य किसमें रहते हैं? सतत विकास। किसमें रहते हैं? सतत विकास। या मान लेते हैं आपके स्कूल में ही 500 लड़के हैं, उसके लिए स्कूल का जो हॉल बन रहा है, क्लासरूम बन रहा है, तो क्या अभी वर्तमान में जो बनेगा तो 500 लड़कों के लिए तो नहीं बनेगा, आने वाले भविष्य को देख करके कुछ और से ज़्यादा वो 700, 800, 1000 लड़कों के लिए वो हॉल तैयार किया जाएगा। तो वैसे विकास के कार्य किसमें रहते हैं? सतत विकास में। किसमें रहते हैं? सतत विकास में। अगला है ब्रेडलैंड आयोग। ब्रेडलैंड आयोग क्या है? कह रहा है कि सतत विकास के बारे में बताया है। इस आयोग में ब्रेडलैंड नामक अर्थशास्त्री ने बताया है कि विकास की वह प्रक्रिया जिसकी जिसमें वर्तमान आवश्यकताएं बिना भावी पीढ़ी की क्षमता या योग्यता से समझौता किए पूरी की जा सकती है। मतलब बिना आने वाली पीढ़ी के समझौता किए, उसके योग्यता में बिना समझौता किए ही हम क्या कर सकते हैं, विकास के कार्य को, अपनी आवश्यकताएं को पूरा कर सकते हैं। ये किन के अनुसार? ब्रेडलैंड आयोग के अनुसार। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, आर्थिक नियोजन कई बार पूछा हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग देख लेते हैं कि एक निश्चित समय के अंतर्गत पूर्व निर्धारित, एक निश्चित समय के अंतर्गत पूर्व निर्धारित सामाजिक एवं आर्थिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अर्थव्यवस्था में उपलब्ध संसाधनों का सही ढंग से प्रयोग करना आर्थिक नियोजन कहलाता है। कह रहा है कि एक निश्चित समय के अंतर्गत पूर्व निर्धारित सामाजिक एवं आर्थिक उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अर्थव्यवस्था में उपलब्ध संसाधनों का सही ढंग से उपयोग करना आर्थिक नियोजन कहलाता है। कि हम इसमें वैसे नियोजन मतलब क्या होता है, प्लानिंग, ठीक है। तो इसमें ऐसे प्लानिंग किए जाते हैं कि जो आर्थिक उद्देश्य की प्राप्ति करनी है वो पहले से निर्धारित की गए संसाधनों का प्रयोग करके ही हमको उसको पूरा करना है। जैसे मान लो किसी दुकान में हम पहले से प्लानिंग कर लिए हैं कि उसमें अगर रेक लगाना है, शीशा का लगाना है, हम आगे चल करके उसकी प्लानिंग को चेंज करते हैं, ठीक है। अगर हम कहते हैं कि नहीं अब इसमें लकड़ी का रेक लगाएंगे तो ये आपको आर्थिक नियोजन के प्लानिंग के अंतर्गत नहीं आएगा। प्लानिंग का मतलब जो हम पहले प्लानिंग कर लिए, जिसका योजना बना लिए, उसी के अंतर्गत अगर काम कर रहे हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, आर्थिक नियोजन। इसके बाद से हम अगला टॉपिक देखते हैं, प्रति व्यक्ति आय। प्रति व्यक्ति आय के बारे में जान जाते हैं। कह रहा है प्रति व्यक्ति आय किसी देश की कुल राष्ट्रीय आय में उस देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर प्राप्त भागफल प्रति व्यक्ति आय कहलाता है, ठीक है। किसी देश की कुल राष्ट्रीय आय में मतलब कि देश का कुल राष्ट्रीय आय जो होता है उसमें अगर उस देश की कुल जनसंख्या से हम भाग दे रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रति व्यक्ति आय। सबसे पहले प्रति व्यक्ति आय दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में बीस रुपया बताया था। सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में प्रति व्यक्ति आय कितना बताया था, बीस रुपया, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं, ये कई बार ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है, उसको ध्यान रखेंगे। आधारभूत संरचना, आधारभूत संरचना और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, आधारिक संरचना, या इसी को कहते हैं आधारभूत ढांचा। इसी को क्या कहते हैं, आधारभूत ढांचा। तो ये सारी जो है एक ही नाम है, ठीक है। इंग्लिश इसका एक ही होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब किसी भी काम को अगर करने से पहले स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है, यानी आधारभूत संरचना। आधारभूत संरचना का अर्थ उन सुविधाओं और सेवाओं से है जो देश के आर्थिक विकास में सहायक होते हैं। आधारभूत संरचना का संबंध उन सेवाओं और सुविधाओं से है जो देश के आर्थिक विकास में सहायक होते हैं, जैसे बिजली, परिवहन, स्कूल, अस्पताल इत्यादि। ये क्या होते हैं, देश के आर्थिक विकास में सहायक होते हैं, ठीक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, आधारभूत संरचना। जिस देश का आधारभूत संरचना अधिक होता है वह विकसित होगा, वो उतना ही विकसित होगा। जिस देश का आधारभूत संरचना अधिक होगा वो विकसित उतना ही होगा, ठीक है। यानी जिस देश की इंफ्रास्ट्रक्चर जितनी अच्छी है वो देश उतना ही ज़्यादा विकसित है। अगला टॉपिक है हम लोग का राष्ट्रीय विकास परिषद। राष्ट्रीय विकास परिषद क्या है? राष्ट्रीय विकास परिषद से पहले हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं योजना आयोग, उसके बाद हम लोग समझ लेते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद। योजना आयोग क्या होता है? योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को हुआ। कई बार ये पूछा गया है ऑब्जेक्टिव में कि योजना आयोग का गठन कब हुआ। योजना आयोग का कार्य क्या होता है? तो योजना आयोग का कार्य पंचवर्षीय योजना तैयार करना होता है। इसके अध्यक्ष भारत के पदेन प्रधानमंत्री होते हैं। योजना आयोग क्या करता है? पंचवर्षीय योजना तैयार करता है कि पाँच साल में हमारे देश में कहाँ क्या लगाना है, कौन सी फैक्ट्री लगाना है, किस पर बल देना है, किस पर काम ज़्यादा करना है। तो वो सारी कार्य का जो काम करती है, योजना बनाने का काम करती है, वो कौन करती है? योजना आयोग। योजना आयोग के अध्यक्ष जो होते हैं प्रधानमंत्री, मतलब उस समय उस पद पे जो प्रधानमंत्री होते हैं वही योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं। इसके अलावा इसमें एक उपाध्यक्ष और आठ अन्य सदस्य भी होते हैं। ठीक है, इसके देख रेख में ये कार्य करते हैं। योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। योजना आयोग का नाम बदलकर एक जनवरी 2015 को इसका नाम बदल करके नीति आयोग कर दिया गया। एक जनवरी 2015 को योजना आयोग का नाम बदल करके नीति आयोग कर दिया गया। अब इसके पहले, अब इसके बाद हम लोग समझ लेते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद। राष्ट्रीय विकास परिषद क्या होता है? तो जिस तरह से ये योजना आयोग है उसके और राज्य सरकार के बीच में तालमेल को बैठाए रखने का जो कार्य करता है। ठीक है, मान लीजिए हम कोई भी योजना बनाएँगे तो वो किसी न किसी राज्य में लागू करेंगे, किसी न किसी राज्य में लागू करेंगे, तो उस राज्य में लागू करने से पहले उस राज्य के मुख्यमंत्री से अनुमोदन, अप्रूवल लेना पड़ता है। ठीक है, जो किस के द्वारा किया जाता है? राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो होता है छः अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। ठीक है, इसके जो अध्यक्ष होते हैं उस समय उस पद पर मुख्यमंत्री के रूप में जो रहते हैं वही इसके अध्यक्ष होते हैं। योजना आयोग द्वारा सभी योजनाएँ राष्ट्र लास्ट में राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा ही अनुमोदित की जाती है। ठीक है, इसके बाद से कुछ और भी इम्पोर्टेंट तरह गरीबी गरीबी रेखा को निर्धारित करने के लिए योजना आयोग द्वारा एक बॉर्डर लाइन निर्धारित किया गया जो कैलोरी मापदंड पर आधारित है। कैलोरी वो क्या है? ऊर्जा का मात्रा होता है, ऊर्जा पर आधारित है, यानी जो खाने पीने के लिए हमारे जो ऊर्जा प्राप्त होता है उस पर आधारित है। अगर गाँव के लोगों को 2400 कैलोरी से कम ऊर्जा मिल रहा है तो वो लोग किसके अंतर्गत आएँगे? बीपीएल के अंतर्गत आएँगे। अगर उनको 2400 कैलोरी से ज़्यादा ऊर्जा मिल रहा है तो वो बीपीएल के अंतर्गत नहीं आएँगे। यही अगर शहर के लिए कहा गया तो शहर के लिए अगर इक्कीस सौ कैलोरी से कम ऊर्जा मिल रहा है तो वो लोग बीपीएल के नीचे रखे जाएँगे। अगर जिसको इक्कीस सौ कैलोरी से अधिक ऊर्जा मिल रहा है तो बीपीएल के अंतर्गत नहीं आएँगे। गरीबी माप एक काल्पनिक रेखा है। गरीबी माप एक क्या है? काल्पनिक रेखा है। मतलब गाँव के लोगों को चौबीस सौ कैलोरी इसलिए रखा जाता है कि गाँव में ज़्यादा वर्क, ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, इसलिए गाँव के लोगों को चौबीस सौ कैलोरी और शहर के लोगों को इक्कीस सौ कैलोरी पर निर्धारित किया गया है। ठीक है, अगला टॉपिक देखते हैं इसमें क्या है।
नरेगा। नरेगा ग्रामीण रोजगार देने का एक राष्ट्रीय योजना है, जिसके अंतर्गत मजदूरों को साल में कम से कम सौ दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है। इसके लिए न्यूनतम मजदूरी निर्धारित की निर्धारित है। अगस्त 2005 में भारतीय संसद ने नरेगा पारित किया और 2 फरवरी 2006 को लागू हुआ और 2 अक्टूबर 2009 को नरेगा का नाम बदल करके, ठीक है, मनरेगा कर दिया गया। कह रहा है कि नरेगा एक प्रकार का ग्रामीण रोजगार योजना है, जिसमें गांव में जो मजदूर हैं उनको साल भर में कम से कम सौ दिन का कार्य देने का ये योजना है। ठीक है, इसकी न्यूनतम मजदूरी भी निर्धारित होती है। इसको भारतीय संसद ने 2005 में पारित किया, लेकिन इसको लागू किया गया 2 फरवरी 2006 से। लेकिन 2 अक्टूबर 2009 को इस नरेगा का नाम बदल करके मनरेगा कर दिया गया, यानी महात्मा गांधी इसमें जोड़ दिया गया। एम से महात्मा गांधी इसमें शब्द जोड़ दिया गया, यानी नरेगा का पूरा नाम national rural employment guarantee act, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। अब इसके नाम में महात्मा गांधी जोड़ दिया गया कब? तो 2 अक्टूबर 2009 को। ये कई बार ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ चुका है कि नरेगा को मनरेगा नाम कब कर दिया गया, तो 2 अक्टूबर 2009 को इसका नाम क्या कर दिया गया, मनरेगा। इसके बाद से अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं इसमें मानव विकास सूचकांक। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोग के लिए और इस एग्जाम के लिए भी। ये मानव विकास सूचकांक H D I human development index कह रहा है कि मानव विकास सूचकांक महबूब उल हक के निर्देशन में सबसे पहले तैयार किया गया। मानव विकास सूचकांक किसके हक, किसके निर्देशन में? महबूब उल हक के निर्देशन में सबसे पहले तैयार किया गया। महबूब उल हक जो है ये पाकिस्तान के रहने वाले थे और ये और इनके एक भारतीय सहयोगी थे अमर्त्य सेन। ठीक है, इन्होंने उनका भी मानव विकास में इनके साथ में एक साथ योगदान था। मानव विकास रिपोर्ट होता क्या है और महबूब उल हक जो है पाकिस्तान के निवासी थे और मानव विकास का पैमाना जो होता है जीरो से एक होता है। इसके जब अगला टॉपिक है मानव विकास रिपोर्ट। मानव विकास रिपोर्ट क्या होता है? करके जब विभिन्न देशों के लोग लोगों की तुलना उसके शिक्षा, स्वास्थ्य और प्रति व्यक्ति आय के आधार पर किर जो रिपोर्ट तैयार किया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? मानव विकास रिपोर्ट। यह रिपोर्ट भारत में संयुक्त राष्ट्र विकास यूएनडीपी द्वारा प्रकाशित होता है। 2006 के रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्थान एक सौ सतहत्तर देशों में से एक सौ छब्बीसवां था। 2006 के रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्थान एक सौ सतहत्तर देशों में कहाँ से था? छब्बीसवां था। ठीक है, मानव विकास रिपोर्ट होता क्या है? कह रहा है कि जब विभिन्न देशों के लोगों की तुलना उसके शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रति व्यक्ति आय के आधार पर की जाती है और उसके द्वारा जो रिपोर्ट बनाया जाता है तब उसको हम लोग क्या कहते हैं? मानव विकास रिपोर्ट। और मानव विकास रिपोर्ट जो प्रकाशित करता है वो कौन करता है? U N D कौन करता है? U N D P. फिर मिलते हैं अब अगले चैप्टर में इसके, ठीक है, जिसका नाम है राष्ट्रीय आय।